Good evening to all students, welcome to science heaven. आप सभी का स्वागत है। और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। और सभी स्टूडेंट्स यहाँ पर जल्दी से लाइव आ जाइए। और आप लोगों की जो इन्वायरमेंट की क्लास है उसका लगभग 50% मैंने आप लोग को पहले ही पढ़ा दिया है। आज हम यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। ये सारे के सारे जो क्वेश्चंस हैं, ठीक है, आ, ठीक है, ये सारे के सारे जो क्वेश्चंस हैं उसकी अगर आप बात करते हो तो ये प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं, जैसे जो कि एनिमल्स और बर्ड्स के ऊपर रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। और जितने भी बच्चे यहाँ पर नए आए हुए हैं वो सबसे पहले तो science heaven यूट्यूब चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसके साथ साथ नमस्ते, ठीक है, और इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं कि गूगल प्ले स्टोर और ऐप स्टोर से आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए। और यहाँ पर मेरी क्लास जो होती है वह दिन में 1 बजे और रात के 9 बजे होती है, तो आपको ज़रूर आना है। इसके साथ ही मेरा कोड है अमृता एस, तो अगर आप कोई भी कोर्स परचेज़ करते हैं या फिर कोई कोर्स आप लेना चाहते हैं तो आप अमृता एस कोड का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, जिससे आप लोग को 10% का डिस्काउंट यहाँ पर मिल जाएगा। इसके साथ ही यहाँ पर आ, अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई भी टीचर सही अप्रोप्रिएट कंटेंट नहीं दे रहा है, आपत्तिजनक बातें कर रहा है, तो आप सभी आ, उसकी रिपोर्ट कर सकते हैं। और साथ में ही अनअकैडमी एप्लीकेशन में आस्क ए डाउट नाम का एक फ़ीचर आया हुआ है, तो अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप उसकी इमेज लेकर के, यानी उसकी फ़ोटो क्लिक करके आप सेंड कर सकते हैं। जो भी टीचर उस टाइम पे अवेलेबल होंगे वो सभी टीचर्स आप लोगों को रिस्पॉन्स कर देंगे, तो आपका जो डाउट होगा वो उसी टाइम ही यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात कि आप सभी को पता है कि अनअकैडमी लर्निंग ऐप की तरफ से एवरी संडे 12 PM एक बहुत ही शानदार Unacademy combat scholarship test programme चलता है, जिसमें 1 करोड़ रुपीस तक का आप स्कॉलरशिप देखोगे। 50 मिनट में आपको 40 क्वेश्चंस यहाँ पर करने होते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में यहाँ उपलब्ध है और फ्री लाइव सेशन आप लोग को यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। अगर आप लोग इसमें इनरोलमेंट करते हो तो आप सभी यहाँ पर यूज़ कर सकते हो अमृता एस, जिससे आपका फ्री रजिस्ट्रेशन यहाँ पर हो जाएगा। नमस्ते सत्येंद्र रावत, नमस्ते सिमरन देवी हो चुकी है। इसके कुछ क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी एप्लीकेशन में कराए थे, लेकिन यूट्यूब में सभी बच्चों को, अंजलि आप ये जो क्लास होगी बायो की वो भी स्टार्ट हो जाएगी बेटा, कल से वो भी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए बच्चों, तो स्टार्ट करते हैं हम यहाँ पर अपनी क्लास को। नमस्ते सभी को, नमस्ते धर्मेंद्र, सुनील, सभी को नमस्ते। तो इसमें से कुछ क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी करवाया हुआ है एप्लीकेशन में, पर यूट्यूब पे भी मुझे करवाना था ये क्वेश्चन क्योंकि ये इम्पोर्टेंट है। चलो तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं यहाँ पर, और आप देख सकते हैं कि आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन यहाँ पर आ चुका है। और पहला क्वेश्चन है यहाँ पर, हाँ बिल्कुल, चलिए बताइए कि नीलगिरी तहर निम्नलिखित में से किस राज्य का पशु है, राजकीय पशु है? चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करके बताएंगे कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। बताइए फटाफट से आंसर करिए यहाँ पर। एक बार आप सभी रिफ्रेश कर लीजिए क्लास को, ताकि अगर नेटवर्क की कोई भी असुविधा अगर आप लोगों को हो रही होगी तो वो क्लियर हो जाएगी। परेशान मत होइए, नेटवर्क बिल्कुल सही आ रहा है, आप परेशान मत होइए, क्योंकि बारिश का माहौल है तो थोड़ा सा नेटवर्क बीच बीच में दिक्कत कर जाता है, पर आप एक बार रिफ्रेश कर लेंगे तो सब कुछ चीज़ें सही यहाँ पर हो जाएगी। चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर आप लोगों को करना है यहाँ पर। तो अगर आप देखो तो ये जो है, ठीक है, ये रहा ये रहा नीलगिरी थार। और नीलगिरी थार की अगर हम बात कर रहे हैं तो यह पूछा जा रहा है कि कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु या फिर महाराष्ट्र, कहाँ का यह राजकीय पशु है, यानी कि स्टेट एनिमल है। चलो बच्चों चलिए आंसर करो यहाँ पर। वेरी गुड डीके, बहुत अच्छा। और आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा? तमिलनाडु यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो फटाफट से आप यहाँ पे नोट करेंगे आंसर क्या होगा, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल यहाँ पे सही हो जाएगा, तमिलनाडु यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, बहुत ज़्यादा यह क्वेश्चन आप लोग के लिए पूछा गया है। ठीक है, अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। अभिषेक, पेट की जो क्लास है उसके लिए हम लोगों ने सोचा है कि आप लोग के लिए मैराथन क्लास लेकर के आएंगे। अगर आप कहो तो डेली दो घंटे में आपको प्रैक्टिस सेशन करा दूंगी, अगर आप लोग पेट वाले जो बच्चे हैं वो डिमांड करते हैं तो। ठीक है, अब बताइए चलिए इसका आंसर है। ठीक है प्रिया, नेक्स्ट है संगाई निम्नलिखित में से किस राज्य का राजकीय पशु है? यानी कि अगर आप यहाँ पर संगाई के बारे में बात करते हैं तो यह किस स्टेट का एनिमल है, या किस स्टेट का एनिमल है? चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर आप लोग को यहाँ पे करके बताना है, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। देखते हैं कितने बच्चे इसको यहाँ पर सही करके बता पाते हैं। संगाई की अगर आप बात करते हो, ठीक है, तो यह एक हिरण की प्रजाति होती है और ये जो हिरण होता है यह मोस्टली कहाँ पर पाया जाता है? मणिपुर में पाया जाता है। ठीक है, कहाँ पे पाया जा रहा है? मणिपुर में पाया जा रहा है। और इसीलिए जो आंसर यहाँ पर होगा वह क्या होगा? बी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि यह एंडेंजर्ड स्पीशीज में रखा गया है, यानी कि संकटग्रस्त प्राणियों के अंदर इसको रखा गया है। और केबुल लामजो नेशनल पार्क जो कि काफ़ी फेमस पार्क है कहाँ का, मणिपुर का, वहाँ पर इसको कंजर्व करके रखा जा रहा है, सुरक्षित करके या संरक्षित करके इसको रखा जा रहा है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। इनमें से कौन सा जबड़ा रहित है? यानी कि अगर हम बात करें तो इनमें से ऐसा कौन सा यहाँ पर जंतु है जिसमें आप देखोगे कि जबड़ा नहीं होता है। चलो बच्चों चलिए इसका आंसर आप लोग करके बताएंगे। ठीक है प्रिया, अभिषेक, विनोद, नहीं नहीं, बकरी नहीं है, बकरी नहीं है, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। अब डियर स्टूडेंट्स, आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करते हो तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, मैक्सिन यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इसको क्या कहा जाता है, हग फिश कहा जाता है। क्या कहा जाता है, हग फिश इसको यहाँ पर कहा जाता है। तो फटाफट से आप इसको यहाँ पे नोट कर लीजिए। हग फिश की अगर आप बात करते हैं तो एक्चुअली में यह क्या कहलाई जाती है, इल कहलाई जाती है। क्या कहलाई जाती है, इल। ठीक है, आप लोग सर्च कर सकते हैं इसको यहाँ पर। और यह कैसी होगी दिखने में, यह सांप या फिर केचुए की तरह आपको यहाँ पर यह दिखाई देती है, पर होती क्या है यह बेसिकली, इसके पास ना तो मतलब ये बहुत ही प्रिमिटिव तरह की मछली होती है। तो फटाफट से आप इसको नोट कर लेंगे। आंसर क्या हो जाएगा, इल यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि हग फिश यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। इसके पास कोई भी जबड़ा नहीं होता है, कोई भी दांत यहाँ पर नहीं होता है। आ, पैड के लिए जो क्लासेस है अभिषेक, उसके लिए अगर ज़्यादा बच्चे होंगे तो, तो मैं आ, दो घंटे की क्लास आप लोगों की कल या परसों से स्टार्ट कर दूंगी, ठीक है। चलो ठीक है सिमरन, सिमरन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसके पास सभी भूमि स्तनधारियों की सबसे बड़ी आंखें होती हैं? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि भूमि स्तनधारी यानी कि ऐसा कौन सा यहाँ पर लैंड एनिमल है जिसके पास सबसे बड़ी आंखें देखने के लिए मिलती हैं, और वह कौन यहाँ पर होगा। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, है ना, क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं, शानदार क्वेश्चंस है। मैरिथमोन, सत्येंद्र, ठीक है, प्रिया, देवेंद्र, प्रांजल, नमस्ते सभी को, नमस्ते, वेलकम सभी बच्चों का। और जल्दी से इसमें आंसर करेंगे कि ऐसा कौन सा लैंड एनिमल है जिसकी आंखें बड़ी बड़ी होती हैं, काफ़ी बड़ी होती हैं। और आंसर की अगर आप बात करो तो आंसर क्या होगा यहाँ पर, हॉर्स यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। घोड़ा जो होगा, घोड़े की जो आंखें होती है वह काफ़ी बड़ी बड़ी आंखें यहाँ पर होती हैं। वेरी गुड माँ का लाडला, बहुत अच्छे देवेंद्र, बहुत अच्छा। चलो तो फटाफट से आप यहाँ पे नोट करेंगे। एक बच्चे ने कहा है गेंडा। बेटा गेंडा की आंखें बहुत छोटी होती हैं, गोल गोल सी छोटी सी होती हैं उसकी आंखें। नहीं, आंसर की अगर आप बात करें तो हॉर्स यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है शशि, हॉर्स, ठीक है, नोट कर लो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। दुनिया में सबसे लंबा उड़ने वाला पक्षी कौन सा है? चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर आप लोग करके बताएंगे कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। दुनिया में सबसे लंबा उड़ने वाला पक्षी कौन सा है? और मुझे पता है कि जो आधे से ज़्यादा है ना वह गलत यहाँ पर बताएंगे, ठीक है। अभिषेक परसों से स्टार्ट कर देते हैं बेटा, परेशान मत हो, परसों से स्टार्ट कर देते हैं। और जल्दी से आंसर करेंगे इसका यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा कि दुनिया में सबसे लंबा उड़ने वाला जो पक्षी है वह कौन सा है? बताइए फटाफट से, जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर सही होगा, जल्दी से बताओ फटाफट से।
खुशबू कुमारी, बायो की क्लास नहीं हो पाई थी, इसके लिए रियली सॉरी। कल से आप लोग की सुबह ग्यारह बजे से क्लास फिर से स्टार्ट हो जाएगी, डोंट वरी, ठीक है। ठीक, बताइए फटाफट से। और यहाँ पर अगर आप बात करो तो इंडियन बस्टर हो जाएगा, या फिर सारस क्रेन हो जाएगा, या फिर ग्रेटर फ्लेमिंगो हो जाएगा, या फिर ऑस्ट्रिच यहाँ पर हो जाएगा। अब काफ़ी जो बच्चे हैं वो बात कर रहे हैं यहाँ पर ऑस्ट्रिच के बारे में। जो भी बच्चे यहाँ पे ऑस्ट्रिच के बारे में बात कर रहे हैं वो बिल्कुल यहाँ पर गलत बता रहे हैं, बिल्कुल यहाँ पर गलत बता रहे हैं। यहाँ पे क्या कह रहा है, फ्लाइंग बर्ड, उड़ने वाला पक्षी। क्या ऑस्ट्रिच उड़ता है क्या? नहीं, नहीं उड़ता ना, ऑस्ट्रिच नहीं उड़ता। तो यहाँ पर पूरे तरीके से आप देख रहे हो कि नहीं, आप गलत बता रहे हो। आंसर क्या होगा यहाँ पर? आंसर हो जाएगा सारस, यानी कि क्रेन, ठीक है। तो फटाफट से आप इसको यहाँ पे नोट कर लीजिए। आपको पता होगा कि जो सारस होते हैं वो काफ़ी बड़े होते हैं, लंबे लंबे उनके पंख होते हैं, और वो क्या करते हैं, माइग्रेटिव बर्ड्स होते हैं, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। जैसे जैसे क्लाइमेट चेंज होता चला जाता है, वेदर चेंज होता जाता है, खास तौर से वेदर चेंज होता है, मौसम चेंज होता है, तो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। तो जो भी बच्चे यहाँ पे ऑस्ट्रिच बता रहे हैं वो गलत है, क्योंकि हमसे क्वेश्चन में पूछा है फ्लाइंग बर्ड, ठीक है। अगर फ्लाइटलेस या जो उड़ान नहीं भर पाता या जो नहीं उड़ पाता, अगर ऐसा क्वेश्चन होता तो आप ऑस्ट्रिच यहाँ पर करते, ठीक है। देखा, छोटी छोटी सी मिस्टेक हो जाती है ना, याद रखो इस चीज़ को। अब इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस पक्षी के पंखों की अवधि सबसे लंबी होती है? चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर यहाँ पर करेंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा बताइए, फटाफट से आंसर करेंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा? चलो बताओ, फटाफट से आंसर करो यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा बताइए। हाँ ठीक है प्रांजल, बहुत ही जल्दी science का जो प्रैक्टिस सेट है वो रात के दस बजे वाले क्लास में स्टार्ट में कर दूंगी, ठीक है। अब चलिए जल्दी से इसका आंसर करो फटाफट से, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। ठीक है किशोर नमस्ते, सभी बच्चों को नमस्ते, बताइए फटाफट से। और आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी आंसर आपका बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है, एल्बेस्ट्रॉस, ठीक है, एल्बेस्ट्रॉस। अब अगर आप यहाँ पर शिफ्ट के बारे में बात करते हैं तो जो स्विफ्ट होती है वो काफ़ी तेज उड़ान लेती है, ठीक है। लेकिन अगर आप यहाँ पर बात करें तो एल्बेस्ट्रॉस जो होती है वह कैसी होगी, वो सारस की तरह, क्रेन की तरह ही दिखाई देती है, काफ़ी बड़े बड़े उसके पंख होते हैं, ठीक है, काफ़ी बड़े उसके पंख यहाँ पर होते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सी पशु नस्ल सबसे अधिक मात्रा में दूध का उत्पादन करती है? और ये क्वेश्चन मैंने वैसे भी बहुत बार आप लोगों को पढ़ाया है और जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करके बताएंगे कौन सा आंसर सही होगा, बताओ फटाफट से।
और जितने भी बच्चे आए हुए हो एक बार इस सेशन को लाइक कर दो, शेयर कर दो, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर बिल्कुल यहाँ पे सही होगा, बताओ बच्चों, जल्दी से आंसर करो। यहाँ पर आंसर की अगर आप बात करते हैं तो आंसर क्या होगा यहाँ पर, होलेस्ट्रीन, है ना। कई बार मैंने आपको पढ़ाया है होलेस्ट्रीन। काफ़ी बड़ी गाय यह होती है, यह गाय ब्लैक एंड वाइट होती है। दूसरी बात, यह हाइब्रिड है, यानी कि यह हाइब्रिड है। हाइब्रिड होने का मतलब कि दो अलग-अलग तरह के गाय के जीन मिला करके ही इसको मनाया गया है। अगर आप एंडेमिक स्पीशीज़ की बात करते हैं कि सबसे पहले ये कहाँ पाई गई थी या सबसे पहले इसको कहाँ पर बनाया गया था, तो आंसर है नीदरलैंड। और लगभग 67.66 के आसपास यह इतने किलो दूध दिन में दे सकती है, 76.61 24 घंटे में। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। नमस्ते राम जी मैथ्स वाले, नमस्ते सभी बच्चों को नमस्ते। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, आप बताएंगे कि होलिस्ट्रीन यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके प्रत्येक जबड़े में लगातार बढ़ते हुए कृंतक आपको दिखाई देते हैं? कृंतक आपको दिखाई देते हैं, यानी कि जो इंसिसर होता है, ठीक है, इंसिसर जो होता है, इंसिसर ये जो सामने के आपको दांत दिखाई देते हैं ना, ई ई करो तो ये सामने जो स्क्वायर शेप की जो दांत आपको दिखाई देते हैं, बताइए फटाफट से आंसर करेंगे यहाँ पर, ठीक है। मैरिथमोन, सिमरन, देवेंद्र, शशि, प्रियंका, चलो बच्चों ठीक है, सुनील बताओ जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करके बताएंगे कौन सा आंसर सही होगा। बिल्कुल सही आंसर है और आंसर क्या हो जाएगा, रोडेंट, ठीक है, क्या आ जाएगा आंसर, रोडेंट, यानी कि मूषक यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो जब भी हम यहाँ पर मूषक के बारे में बात करते हैं, रोडेंट के बारे में बात करते हैं, तो उनमें देखना कि उनमें कुतरने की प्रवृत्ति होती है, उनका नेचर कैसा होता है, ये भी कुतर लूँ वो भी, क्यों ऐसा होता है, क्योंकि इनका जो इंसीसर टीथ होता है, इनका जो कृंतक दांत होता है वो लगातार बढ़ता चला जाता है, तो वो जब कुतरते हैं तो उसके घिसाई होती है, इसीलिए, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, आप बताएंगे कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है बच्चों। चलो अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और जल्दी से आप लोग को इसका आंसर यहाँ पर करके बताना है। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि ढोल किस प्रकार का जानवर है। जो ढोल है वो कुछ इस तरीके का दिखाई देता है, रेडिश कलर का यह दिखाई देता है, लाल कलर के इसके बाल होते हैं, है ना, काफी सुंदर यह दिखाई देता है। चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करके बताएंगे कौन सा आंसर बिल्कुल यहाँ पे सही होगा। हाँ बिल्कुल, एशियाई जंगलों में पाया जाता है, ठीक है, एशिया के जो घने जंगल होते हैं वहाँ पर यह पाया जाता है। और यह क्या है, यह किस नाम से बहुत ज़्यादा फेमस है, तो आप बताना ढोल नाम से फेमस है। और यह एक तरह का वाइल्ड डॉग होता है, यानी कि जंगली कुत्ता यह होता है।
दूसरी बात यहाँ पर ध्यान में रखना है कि इसको विसिंग डॉग भी, विस्लिंग डॉग भी कहा जाता है, क्योंकि यह स्पेशल तरह की एक आवाज़ निकालता है और ऐसा लगता है कि ये सीटी मार रहा है, ठीक है। तो इसीलिए नहीं नहीं सियार नहीं होगा, ये लोमड़ी की तरह कुछ कुछ आपको दिखाई देता है। अगर आप इसको देखो, इसके लंबे पैर आपको दिखाई देंगे, इसकी पूंछ भी बिल्कुल लोमड़ी की तरह आपको दिखाई देगा, पर बेसिकली अगर आप देखो तो यह क्या होगा, एक वाइल्ड डॉग यहाँ पर यह कहलाया जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को आप यहाँ पर ध्यान में रखना है, ठीक है बच्चों। अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। मैम बहुत टफ क्वेश्चन है। नहीं बच्चे, टफ क्वेश्चन नहीं है, आपने इससे पहले किया नहीं है ना, इस वजह से टफ लग रहा है, ठीक है प्रतीक। कहीं नहीं बच्चा, अब मैं आ गई हूँ। चलिए अब बात करते हैं निम्नलिखित में से कौन दुनिया का सबसे लंबा विषैला सांप है। चलो जल्दी से आंसर करना है यहाँ पर। और इसको नागराज भी कहा जाता है। तो नॉर्मली मैंने कई बार देखा है स्पेशल मेंशन किया जाता है कि नागराज किसे कहा जाता है। तो बच्चे नागराज की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, हाँ हंटिंग डॉग है, वाइल्ड है तो इट मीन्स हंटिंग डॉग है, ठीक है। चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करके बताएंगे कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे सही आंसर करके बताते हैं। किंग कोबरा, वेरी गुड, बहुत अच्छा नीलेश। आंसर की अगर आप बात करें तो किंग कोबरा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। और एशिया और भारत के कुछ राज्यों में इसको कहा जाता है कि भाई ये तो जो शिव भगवान जी हैं उनके गले में है, है ना, तो इस वजह से इनको मारा नहीं जाता, दूर जाके छोड़ दिया जाता है। पर ये काफ़ी पॉइजनस होता है, काफ़ी विषैला यह होता है और यह ब्लैक कलर का होता है। बेसिकली जो इसकी वाइल्ड स्पीशीज़ है वो ब्लैक कलर की होती है, जिसके ऊपर वाइट कलर की लाइनिंग दिखाई देगी, या फिर यह ग्रे या फिर डार्क ब्राउन कलर का दिखाई देता है, ठीक है। तो इसीलिए आंसर क्या हो जाएगा, किंग कोबरा। इसके बाद जो नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट होता है कि कई बार इसका साइंटिफिक नेम भी आपसे यहाँ पर पूछा जाता है। हाँ बिल्कुल, ब्लैक वाला सबसे एग्रेसिव होता है, हाँ ठीक है। अब बच्चों, हाँ बहुत अच्छे प्रांजल, आगे हम यहाँ पर बात करते हैं कि इसका साइंटिफिक नेम के ऊपर भी सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पर पूछा जाता है। कौन ऐसा बच्चा है जो मुझे यहाँ पे बताएगा कि इसका साइंटिफिक नेम यहाँ पर क्या होता है? बताइए फटाफट से, साइंटिफिक नेम क्या होता है यहाँ पर, तो लिख लो एफीडियो। जिन बच्चों को नहीं पता है वो जल्दी से इसको यहाँ पे नोट करेंगे, ठीक है। तो लिखो यहाँ पर, आ, इसको हम कहेंगे यहाँ पर ओफियो, ओफियो फेगस, हाँ ठीक है। नहीं नहीं ना, नाना टिगराना नहीं होगा, राना टिगराना तो मेढक का साइंटिफिक नेम है बेटा। लिखो यहाँ पर ओफियो फेगस हना, ठीक है। तो फटाफट से आप इसको यहाँ पे नोट करेंगे, हना।
चलिए अब आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि अगर आप ओफियो के बारे में बात करते हो तो ओफिया जो होता है वो सर्प यानी कि स्नेक के लिए यूज किया जाता है, और हना यानी कि जो सांप होते हैं वो ज़्यादातर हिस हिस इस तरीके से साउंड निकालते हैं, ठीक है बच्चों। तो इसीलिए आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ओफियोफेगस हना किंग कोबरा का साइंटिफिक नेम है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का एकमात्र ऐसा स्थान जहाँ पर लीमर विशेष रूप से पाए जाते हैं। अगर आप देखो तो यह लीमर है, ठीक है, आप देखोगे कि फेस बहुत छोटा सा होता है, आंखें बड़ी सी होती हैं, नाक जो होता है वो हिलता हुआ आपको यहाँ पर दिखाई देता है, पूंछ काफ़ी लंबी होती है, ठीक है। अब इसका आप लोग यहाँ पर आंसर करके बताएंगे कि जो लीमर होता है, जिसको हम कई बार लेम्यूर भी कहते हैं, ठीक है, वह सबसे ज़्यादा कहाँ पर पाया जाता है। चलो बच्चों जल्दी से आंसर कर दो यहाँ पर, ठीक है। माँ का लाडला राजा सिंह वेलकम बच्चा। अब बताइए फटाफट से कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। मेडागास्कर, बहुत अच्छे। तो आंसर की अगर हम यहाँ पर दिव्यम यूपी ट्रिपल एस सी पेट की क्लास, ये आपको हेल्पफुल होगी। बाकी परसों से मैं आप लोग के लिए नया बैच ले आऊँगी, काफ़ी बच्चे यहाँ पर पेट की क्लास का कह रहे हैं तो वो भी मैं पढ़ा दूंगी, परेशान मत होइए। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, मेडागास्कर यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप देखते हो तो जैसे हम सभी हैं, जितने भी ह्यूमंस हैं, हम सभी एप्स के अंदर, कपी के अंदर आते हैं, फिर आता है बंदर और फिर आता है ये आपका ल्यूमर, ठीक है। तो अगर आप देखो तो ये हमारे पैरेलल इवोल्यूशन, समानांतर जो विकास हुआ है तो उसके अंदर यह यहाँ पर बने हैं। तो इसीलिए आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करो तो आंसर क्या हो जाएगा, ए आंसर बिल्कुल यहाँ पर सही होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा उभयचर नहीं है? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा एम्फीबियन नहीं है, ठीक है दिव्यम मैं करवा दूंगी, परेशान मत हो। चलो बताओ इसका आंसर करेंगे जल्दी से यहाँ पर, इनमें से कौन सा उभयचर नहीं है। अब देखो टोड है तो इसको आप बड़ा मेढक कह सकते हो या टोड कह सकते हो, ठीक है। फिर आपका आ जाता है फ्रॉग, फिर आता है सेलेमेंडर और फिर आ जाता है मगरमच्छ। और जल्दी से आप लोग इसका आंसर करेंगे, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका सही हो जाएगा। बताइए बच्चों, जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर। कोई बात नहीं युवराज, जल्दी से बताइए बच्चों। आंसर की अगर आप बात कर रहे हो, आंसर क्या होगा, क्रोकोडाइल। आंसर क्या हो जाएगा, मगरमच्छ, क्योंकि रेप्टाइल होता है यह, क्या होता है, यह रेप्टाइल होता है, है ना। अगर हम बात करें तो यह सरीसृप होता है। और मैं जब कभी भी आप लोगों को एम्फीबियंस के बारे में पढ़ाती हूँ तो इन तीनों के बारे में तो बताती हूँ, खासतौर से फ्रॉग और सेलेमेंडर के बारे में, तो गलत क्यों कर रहे हो?
सेलेमेंडर की अगर आप बात करते हैं तो सेलेमेंडर क्या है बताऊं, ये कैसा दिखाई देता है? छिपकली की तरह दिखाई देता है ये, पर छिपकली है नहीं। होता क्या, ये एम्फीबियन पानी में रहता है, ठीक है, और इसकी अगर पूंछ टूट जाती है तो इसके अंदर भी रीजनरेशन की कैपेसिटी होती है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? क्रोकोडाइल बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, मगरमच्छ। और रेप्टाइल में कितने चैम्बर हार्ट पाए जाते हैं? तीन चैम्बर। वेरी गुड, बहुत अच्छा। हरेंद्र कुमार नमस्ते, वेलकम. राहुल, कल आप लोग की ग्यारह बजे से बायो की क्लास होनी शुरू हो जाएगी। लेकिन अगर मैं बात कर रही हूँ रेप्टाइल्स के बारे में तो उसमें थ्री चैम्बर हार्ट पाए जाते हैं, तीन कक्षीय हृदय पाए जाते हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं रेप्टाइल्स में भी क्रोकोडाइल के बारे में तो उसमें फोर चैम्बर्ड हार्ट आपको देखने के लिए मिलता है, चार कक्षीय हृदय आपको देखने के लिए मिलता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, वैज्ञानिक नाम कैनिस ल्यूपस किसका नाम है? यानी कि अगर आप नॉर्मली बात करो, चलो बच्चों जल्दी से आंसर करो यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका सही होगा? देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करके बताते हैं। बताइए फटाफट से आंसर करेंगे आप यहाँ पर कि वैज्ञानिक नाम कैनिस ल्यूपस वाला सामान्य जानवर है, किसका यह साइंटिफिक नेम है? बताओ जल्दी से आंसर करो फटाफट से, कौन सा आंसर सही होना चाहिए बताइए। वेरी गुड आंसर की अगर आप, अच्छा ठीक है सिमरन मैम में चार है, हाँ ठीक है मैं ह्यूमन हूँ तो मेरे में चार है। आंसर क्या होगा यहाँ पे? डॉग यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है। लेकिन सच बात बताऊं तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कैनिस ल्यूपस के बारे में तो यह वोल्फ का साइंटिफिक नेम होता है, जिसको आप हिंदी में क्या कहते हो? भेड़िया कहते हो। अब यहाँ पे भेड़िया दिया नहीं है इसलिए हमने कुत्ता यहाँ पे लगा दिया, क्योंकि उसी परिवार का है या उसी फैमिली का है, तो इसीलिए हम यहाँ पर बता रहे हैं कि डॉग हमने यहाँ पर कर दिया है। करंट अफेयर भी करवा दो मैम प्लीज़। ठीक है बच्चे, इस बार सैटरडे या संडे को करंट अफेयर जो लास्ट जुलाई का करंट अफेयर है, है ना, पार्ट वन पार्ट टू करके बता दूंगी मैं, करवा दूंगी, ठीक है। नमस्ते पूजा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा जानवर पानी के नीचे सांस ले सकता है? Which animal can breathe under water? पानी के अंदर कौन सांस यहाँ पर ले सकता है? डॉल्फिन, वेल, शार्क, क्रोकोडाइल। कौन सा आंसर यहाँ पर सही होगा? देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करके बताते हैं। बताइए फटाफट से आंसर करेंगे सभी बच्चे, कौन सा आंसर यहाँ पर सही होगा? ठीक है ठीक है राम जी, कोई बात नहीं। आ, दिलखुश, वो ग्रुप डी की जो न्यूज़ आई हुई है वो फेक है बेटा।
ठीक है, बताइए फटाफट से इसका आंसर। आंसर की अगर आप बात करो तो आंसर क्या हो जाएगा? शार्क यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। शार्क जो होती है उसको डॉग फिश कहा जाता है, है ना, क्योंकि इनकी सूंघने की जो शक्ति होती है ना वो काफ़ी ज़्यादा होती है। दूसरी बात आ, कि जो शार्क होता है आ, वो कार्टिलीजियस फिश है, यानी कि एक ऐसी फिश जो पूरी तरह से उपास्थि कार्टिलेज की बनी है और इसके अंदर किसी भी तरह की कोई हड्डी नहीं पाई जाती है। तो अगर आपसे पूछा जाता है कि ऐसी कौन सी मछली है जिसमें किसी भी तरह की कोई भी हड्डी नहीं पाई जाती है, तो आंसर क्या हो जाएगा? शार्क आंसर हो जाएगा। इसको डॉग फिश भी यहाँ पर कहा जाता है। दूसरी बात आपको यह भी ध्यान रखना है बहुत अच्छे से कि जो शार्क होती है वो कभी पानी से बाहर नहीं आती, वो पानी में ही तैरती हुई रहती है। ठीक है, डीप वाटर में आप देखोगे कि वो आराम से तैरती रहती है, उसको सांस लेने के लिए ऊपर आने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप वेल के बारे में बात कर रहे हैं, आप डॉल्फिन के बारे में बात कर रहे हैं, आप क्रोकोडाइल के बारे में बात कर रहे हैं, आप उदबिलाव के बारे में बात कर रहे हैं, कछुए के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये सब रहते तो पानी में हैं, लेकिन हमेशा सांस लेने के लिए यह ऊपर की तरफ आते हैं। ठीक है, चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट है यहाँ पे, निम्नलिखित में से किसमें नर अपनी संतानों को जन्म देता है? चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पे करके बताएंगे कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करते हैं। बताइए फटाफट से, बताइए जल्दी से आंसर करेंगे इसका कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। देखते हैं कितने बच्चे इसको सही यहाँ पर बता पाते हैं। काफ़ी बच्चों को बहुत इंटरेस्टिंग ये लग रहा होगा क्योंकि अभी तक आपने सुना होगा कि जो संतानें देने का काम, रिप्रोडक्शन या डिलीवरी का जो काम करते हैं वह मदर करती है या फिर फीमेल बॉडी करती है, स्त्री का शरीर करता है या मादा का शरीर करता है। लेकिन ऐसा कौन सा एनिमल है जिसमें नर यानी कि जो मेल होते हैं वह ऑफ स्प्रिंग को बर्थ यहाँ पर दे रहे हैं? और इसका जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा? हॉर्स यानी कि समुद्री घोड़ा। ठीक है, अब हिप्पोपोटेमस दरियाई घोड़ा नहीं, दरियाई घोड़ा तो मैमल होता है, ठीक है, और उसमें हिप्पोपोटेमस की जो वाइफ होगी है ना, जो <laughs> मतलब फीमेल होगी वही करेगी बच्चे पैदा। लेकिन यहाँ पर अगर आप सी हॉर्स के बारे में बात करते हैं, समुद्री घोड़े के बारे में, मैंने आपको बताया है कि इसको क्या कहा जाता है, बोन फिश भी कहा जाता है। ठीक है, और मैंने आप लोगों को कई बार अच्छे से बना करके दिखाया भी है कि घोड़े की तरह इसकी क्या होती है, शक्ल होती है, और इस तरीके से यह होता है। ठीक है, सिर्फ और सिर्फ बोन का बना हुआ होता है, इसमें कार्टिलेज नहीं पाया जाता है, तो उसको बोन फिश कहा जाता है। और यहाँ पर एक थैली सी होती है, अगर आप मेल के बारे में बात करें, एक थैली सी होती है और यहीं पर वो बच्चे आ, क्या करेगा, निकालता है और एक बार में असंख्य बच्चे यह पैदा करता है। और इसी की फैमिली के होते हैं, जैसे पाइप हॉर्स हो गया है ना, और इसके साथ साथ समुद्री ड्रैगन यानी कि जो सी ड्रैगन है, वो सभी यही फिश के परिवार वाले होते हैं। और ये एक आ, क्या है यहाँ पर, मछली है। ये क्या है एक्चुअली में, एक मछली है जिसको हम क्या कह रहे हैं, सी हॉर्स यहाँ पर कह रहे हैं। तो फटाफट से आप इसको यहाँ पे नोट करिए। बफरिंग बिल्कुल नहीं हो रही है बेटा जी। चलो अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। इथियोलॉजी किसके अध्ययन को कहा जाता है? चलो बच्चों चलिए इसका आंसर करेंगे आप सभी यहाँ पर। कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा? देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे सही आंसर करके बताते हैं। इथियोलॉजी की अगर आप यहाँ पे बात कर रहे हो तो जो इथियोलॉजी है इसका क्या मतलब होता है, बताओ फटाफट से आंसर करो यहाँ पर कौन सा आंसर सही हो जाएगा। मैंने आपको बताया कि जब हम कभी भी मछलियों के अलग अलग वैरायटी, अलग अलग किस्म की स्टडी करते हैं तो उसको क्या कहा जाता है, इथियोलॉजी कहा जाता है। ऑलरेडी मैंने आप लोगों को पढ़ाया हुआ है। कई बच्चे कह रहे हैं हर्पेटोलॉजी। बेटा हर्पेटोलॉजी जो होता है वह क्या है, जब हम उभयचर और सरीसृप यानी कि एम्फीबियंस और सरीसृप मतलब क्या हो गया आपके जो रेप्टाइल्स होते हैं, एम्फीबियंस होते हैं, उनके साथ में जब स्टडी करते हैं तो उसको हम हर्पेटोलॉजी कहते हैं। और यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे आंसर हो जाएगा फिशेस, ठीक है। तो फटाफट से आप नोट करेंगे कि इथियोलॉजी मतलब होता है कि फिशेस की डिफरेंट वेराइटी की स्टडी करना। अब यहाँ पे कहोगे कि मैम फिर आप फिशी कल्चर किसे कहोगे, एक्वा कल्चर किसे कहोगे? तो बेटा अगर पाइसी कल्चर या फिशी कल्चर आता है तो इसका मतलब मछलियों का पालन करना, कल्चर करना, पालन करना, उसमें अंतर है। रेयरिंग करने में और वैरायटी में अध्ययन करना, दोनों में अंतर है। एक्वा कल्चर की अगर आप बात करते हो उसका मतलब पानी में पाई जाने वाली प्रजातियां, जैसे कि मछली हो गया, मगरमच्छ हो गया, ऑक्टोपस हो गया, सीप हो गई, सीवीड्स हो गई, इन जो कुछ भी पानी में मिल रहा है उसकी उसको क्या करना, पालना और पैसा कमाने के लिए उसको मार्केट में बेचना और अपनी इकोनॉमी को बढ़ाना, अर्थव्यवस्था को बढ़ाना, यानी पैसा कमाना, एक व्यवसाय की तरह अगर हम बात कर रहे हैं तो उसको कहा जाता है एक्वाकल्चर, ठीक है। एक्वाकल्चर मतलब सिर्फ मछलियों का को पालना नहीं कहते, सिर्फ अगर आप मछली पाल रहे हैं तो उसको पाइसी कल्चर या पीसी कल्चर कहा जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आप मछलियों की वैरायटी की स्टडी कर रहे हैं तब आप उसको क्या कह रहे हो, यहाँ पर इथियोलॉजी कह रहे हो। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर कि वेल कहाँ से सांस लेती है। आप सभी को पता है कि इस पूरी अर्थ में सबसे बड़ा जो जीव है वह कौन है, वेल। और खास से अगर आप ब्लू वेल के बारे में बात करते हो तो ब्लू वेल की अगर आप बात करो तो यह कहाँ से ब्रीद करती है। चलो बच्चों जल्दी से आंसर कर दो यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर सही होगा। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे सही आंसर करते हैं, ठीक है। प्रांचल, दिलखुश, प्रतीक, पवन, नमस्ते बच्चे, ठीक है। अब चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर करेंगे यहाँ पर हम, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करते हैं। अब यहाँ पर जो काफी बच्चे हैं वह बी आंसर कर रहे हैं जो कि पूरी तरीके से गलत है। बेटा जी आप सबसे पहले तो यह समझो कि जब भी हम वेल के बारे में बात करते हैं तो वेल क्या है, फिशेस है या मैमल्स है, मछली है या फिर स्तनधारी है। आपका आंसर क्या होना चाहिए कि वह तो मैमल है। क्या है, मैमल है, यानी कि स्तनधारी प्राणी वह है, समझ रहे हो? और स्तनधारी प्राणी चाहे जल में रहे चाहे थल में रहे, यानी कि चाहे वो एक्वेटिक लाइफ जी रही है चाहे वो टेरेस्ट्रियल लाइफ जी रही है, उसके पास हमेशा क्या पाया जाएगा बच्चों? लंग्स पाया जाएगा। हमेशा उसके पास क्या पाए जाएंगे? फेफड़े पाया जाएगा। गिल्स थोड़ी पाया जाएगा। नहीं, गिल्स गलत आंसर है, बिल्कुल गलत आंसर है गिल्स, ठीक है। तो ये मैमल है। अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि इसके पास जो फेफड़ा होगा वो यहाँ पर है, ठीक है, फेफड़ा कुछ यहाँ पर है और फेफड़ा जो है एक वो पाइपलाइन से जुड़ा हुआ है और आपको यहाँ पर दिखाई देगा एक एक प्रॉपर आपको यहाँ पर क्या दिखाई देगा, एक होल दिखाई देगा। क्या दिखाई देगा? एक छिद्र, ठीक है। आ, थोड़ा सा नेटवर्क का इशू है तो आप एक बार रिफ्रेश कर लीजिएगा। और बाबा पेट ने पूछा है कि मैम क्या ग्रुप डी का पेपर अगस्त में होगा? नहीं बेटा, नहीं, अगस्त में नहीं होगा, वो फेक न्यूज़ आई हुई थी, ठीक है। अब चलिए जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करके बताएंगे कि शरीर का वह अंग जो पक्षियों में अनुपस्थित होता है क्या कहलाया जाता है। चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करके बताएंगे कौन सा आंसर सही होगा। बर्ड्स की अगर आप बात करते हैं तो बर्ड्स के पास आ, फोर लिम्ब होता है क्या, यानी कि अग्र आ, पाद होते हैं क्या? हाँ बिल्कुल होते हैं, उनके पंखों के रूप में, ठीक है। फिर आप बात करेंगे क्या हिंड लिम्ब होता है क्या? हाँ बिल्कुल होता है, उनके दो छोटे छोटे से पैर होते हैं प्रॉपर। पेक्टोरल गिर्डल, हाँ यह नहीं होता। पेक्टोरल गिर्डल मतलब होता है शोल्डर वाला हिस्सा, ठीक है। यह मैमल्स में पाया जाता है, स्तनधारियों में पाया जाता है, पक्षियों में नहीं पाया जाता। उनके लिए कुछ और जॉइंट्स होते हैं जो उनके पंखों को उनकी बॉडी से क्या कर रहे हैं, अटैच कर रहे हैं। लेकिन अगर आप बात कर रहे हो मैमल्स की तो उसमें प्रॉपर आपको शोल्डर दिखाई देगा और शोल्डर की जो आ, का जो ज्वाइंट होता है उसको क्या कहा जाता है, पेक्टोरल गिर्डल कहा जाता है। फिर आता है पेल्विक कैविटी। पेल्विक कैविटी मतलब कि जो आपके हिप्स के ज्वाइंट है, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप कहो तो आप कहोगे कि जो बर्ड्स होती हैं क्या उनमें हिप्स होते हैं क्या? नहीं बेटा, उनमें हिप्स नहीं है। लेकिन अगर उनके आप पैरों की बात करें तो पैर जो हैं वह उनकी मेन बॉडी से अटैच हैं और वह किससे अटैच होते हैं, पेल्विक गिर्डल से अटैच होते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। तो फटाफट से आप इसको यहाँ पे नोट कर लीजिए। दिलखुश देखो डेट की तो बात मैं नहीं बता सकती हूँ कि कब आपका ग्रुप डी एग्जैक्टली होगा, लेकिन सितंबर लास्ट में होगा, है ना, सितंबर लास्ट में होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, खुर वाले जानवरों में पैर और मुख का रोग किसके कारण होता है? चलो बच्चों जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पे करके बताएंगे कौन सा आंसर बिल्कुल सही होगा। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करके बताते हैं। अब आप सभी को पता होगा कि फुट और माउथ डिजीज जो होता है वह बेसिकली किसके अंदर होता है, कैटल्स के अंदर होता है, यानी कि जो मवेशियाँ होते हैं उनके अंदर होता है मवेशियों में, जैसे कि काऊ हो गया, गाय हो गई, बफेलो हो गया, है ना, इन सभी के अंदर आप देखते हो कि इस तरह का रोग होता है। और यह पहले किस में पाया जाएगा, जो कैटल्स हैं, ठीक है, जैसे गाय, भैंस, भेड़, बकरी, इनमें पाया जाएगा। और फिर इससे फिर किसको हो जाता है, ह्यूमंस को हो जाता है। और इसीलिए आंसर क्या होगा यहाँ पर कि भाई ये तो एक वायरल डिजीज है। क्या है यह, एक वायरल डिजीज है, वायरस से होने वाला रोग यह होता है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, क्लियर है बच्चों यहाँ तक? चलो अब इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। शुतुरमुर्ग, पेंगुइन और कीवी, इनमें कौन सी सिमिलरिटीज आपको देखने के लिए मिलेगी? यहाँ पे बात, अब ये खाने वाला फ्रूट कीवी नहीं है, कीवी छोटा सा पक्षी होता है, छोटा सा बर्ड है, न्यूजीलैंड का नेशनल बर्ड है, ठीक है, चाहो तो गूगल कर लेना। तो शुतुरमुर्ग पेंगुइन बड़ा सुंदर सा होता है, आपने देखा होगा, है ना, उसके ऊपर कार्टून एनिमेशन मूवीज भी बहुत ज़्यादा बनती है। और चलो चलिए आंसर कर देंगे यहाँ पर, कोई बात नहीं युवराज, ठीक है, ठीक है, पवन, देवराज, पूजा, मोहम्मद जशीन, अब बताइए फटाफट से आंसर करेंगे, ठीक है, ठीक है। और जल्दी से इसका आंसर आप लोग यहाँ पर करके बताइए कौन सा आंसर सही होगा। ठीक है बच्चों, यहाँ पे लगता है कि कुछ ज़्यादा ही आज नेटवर्क की समस्या हो रही है, कोई बात नहीं, इसके आगे का मैं आप लोगों को कल ही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, फ्लाइटलेस बर्ड, यानी उड़ानहीन पक्षी। इन तीनों की ही अगर आप बात करते हो तो यह तीनों ही प्रॉपर अच्छे तरीके से नहीं उड़ पाते हैं, ठीक है बच्चों, तो इसीलिए आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन आपका बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में यहाँ पर रखना है, ठीक है बच्चों। चलो तो आज की क्लास को हम इतना ही रखते हैं, काफ़ी ज़्यादा बफरिंग हो रही है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है, कोई बात नहीं, इसके आगे का कल मैं आप लोग को करवा दूंगी। और अगर आप लोग को यह सेशन अच्छा लगता है तो एक बार लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। और इसके साथ साथ नौ बजे मैं आपको मिलूंगी अनअकैडमी लर्निंग एप्लीकेशन में, और रात के दस बजे फिर से मिलूंगी। तो तब तक अपना ख्याल रखिए, इसके आगे का मैं आप लोग को कल करवा दूंगी क्योंकि नेटवर्क का बहुत ज़्यादा इशू आ रहा है। और अपना ख्याल रखिए सभी बच्चे, और दस बजे ज़रूर आइए, दस बजे अभी आप लोग की क्लास होगी और नौ बजे एप्लीकेशन की क्लास होगी, ठीक है बच्चों। चलो तो जल्दी से लाइक कर दो, शेयर कर दो, जो भी नए बच्चे हैं वो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much, take care, bye bye.